सोलन में रास्ट्री यह human right संस्था ने बैठक का यूजन किया इस बैठक कि अधक्ष ताich संस्था के रास्थ अधक्ष जीते अंदर ने कि वह 1991 प्रदेश बहर से आए करीब आускे 100 सा अधस्य ने बैठक में भागलिया भेटक में रास्ट्री मानवादिकार संग हिमाच्र परदेश की कारेकारनी का गठनी किया गया जिसमें रास्ट्री मानवादिकार संग का चेर्मेन त्री लोक कुमार रमेश कुमार को अध्यक्ष बोपरबंद निदेशक सपना को चुना गया इस मौक्वे पर संस्था के पद अधिकारियों ने बताया कि केंदर सरकारदारा बहुत सी योजने जंता के हितों के लिए चलाई जा रही हैं लेकिन जंता को उन योजनाओं के बारे में सही जानकारी नहीं पहुच पाती जिस कारण बो योजनाओं का लाप नहीं उठा पात हम लोगों का जो मुक्ख उदेस है वो ये है कि हर मानव को वो अधिकार दिलाना चाहते हैं जो हमारे समीदान ने हमें दिया है यहाँ पर बहुत सारी योजनाइए हैं बहुत सारे चीज़ें हम लोगों को परवाइट की जाती है गवर्मेंट की सारी लेकिन government की सारी चीज़ें को हम लोग मुख रूप से नहीं ले पाते हैं इसकी कमी ये नहीं है कि government में कमी है कमी हम सब हो में हैं क्योंकि हम लोग अपना rights नहीं ले पाते हैं हम लोग अपना rights नहीं जान पाते हैं हम लोग अपने डाइट्स के बारे में मुख रूप से अगर जान ले और उनको ले ले तो हम लोग पूर्ण रूपें संपन हो जाएंगे और किसी भी तरह की कोई कमी महसुस नहीं करेंगे इसी उदेश को लेके हम इस राज़ी में एक ऐसा प्रोग्राम और ऐसा इवरनियस प्रोग्राम करना चाहते हैं हर एक कस्वा, हर एक गौँ, हर एक एरिया में जिसे की हम अपने इस और्गनेजिसन्स का एक अलग अचिवमेंट देना चाहते हैं हमारे मौलिक अधिकार जो है, बहुत सारी ऐसे विलेजीज या ऐसी जगाए है जहां तक बहुत सारी चीज़ boy नहीं पहुंच पाती है गवरनियेंट हमें बहुत सारी चीज़ें उपलवत करवाती है बट हम तक हम तक नहीं गाओं में बहुत सारे आसे- विलेजीस हैं जो अभी भी इनसे ट banana सर अभी भी उनको वंजित हैसर इन सब सुबिधाओंसे तो वह रहें एस नेज चारों के थुरुं हम उन लोगों तक वो सारी सुविधाई पहुचाने का बेडा उठा रहे हैं सर इसमें कारेकरम में और हक दिलाने की कोशिश करेंगे सर